नमस्कार दोस्तों, बेसिक कंसेप्ट्स इन Industry में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपको बता रहा हूं कि एक dish end का, dish head का development साइज़ कैसे निकालता है। Specifically elliptical head, two S to one elliptical dish head जब हमें draing में दिया जाता है या फिर ellipsoidal dish end कहा जाता है, तो उसका development साइज़ हम कैसे निकालेंगे। As a production engineer, as a planning engineer या फिर कोई ड्राफ्ट्समैन है, आपको ये सब मालूम होना चाहिए कि ये कैसे निकालना है। तो सिंपली मैं आपको बता देता हूँ, सिंपल है, कोई इसमें ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है। देखिए यहाँ पे मैंने ये डायग्राम निकाला हुआ है जो कि एक आप कंसिडर कर सकते हैं कि elliptical head का है। मेरा प्रॉपर डायग्राम पूरी तरीके से नहीं आया, लेकिन आप एक कंसिडर कर लीजिए कि ये एक एलिप्स, elliptical dish head है। इसमें ये knuckle radius होता है, ये मैंने दिखाया है। स्ट्रेट फेस यहाँ पे होता है, जो कि डिश जहाँ पे एंड होता है वहाँ पे स्ट्रेट फेस होता है। उसे एस एफ से डिनोट किया है, knuckle radius को के आर से डिनोट किया है। एंड इसका OD हम लोग ने कंसिडर किया है 1985 एंड थिकनेस है 12 एम एम कंसिडर कर लेते हैं हम लोग। तो इसकी मदद से हम लोग इस dish end का development साइज़, यानी कि ये डिश फॉर्म होने से पहले हमें कितना मटेरियल लगेगा, कितना, कितना सर्कल में ये, अ, ब्लैंक डाया इसका होगा, जो कि हमें press machine पे देना होगा, प्रेस ऑपरेटर को देना होगा, बोलना होगा कि भाई तू इतना इतना development साइज़ का dish end हमें दे दे। तो इसके पहले तो हम लोग को कटिंग ऑपरेटर को देना होगा वो development साइज़, और वो अगर कट होता है तो बाद में वो जाएगा प्रेस ऑपरेटर के पास। तो ये देखिए वो कैसे निकालते हैं मैं बता देता हूँ। यहाँ पे पहले देख लीजिए, यहाँ पे हम लोग ID निकाल लेते हैं। तो ID क्या आएगा, 1985 OD minus two into thickness, उसका ID आ गया 1961 एम एम, ठीक है। देन हम लोग निकालते हैं knuckle radius. तो knuckle radius का फॉर्मूला क्या है, तो ID into 17.5 divided by 100। अब ये 17.5 क्यों आया, ये 100 क्यों आया, इसका एग्जैक्टली मुझे भी आंसर नहीं मालूम, लेकिन हम लोग जनरली कंसिडर करते हैं fabrication Industry में, जो भी आप किसी भी एक प्रेस ऑपरेटर से पूछ लीजिए, उसके पास भी यही फार्मूला मैक्सिमम टाइम होता है कि वो मल्टीप्लाइड बाई 17.5 करता है एंड डिवाइड बाई 100 कर देता है। तो 1961 इंटू 17.5 डिवाइडेड बाई 100 हमारा knuckle radius आ गया 343 एम एम। अभी एक सिंपल फार्मूला है development साइज का। तो development size is equal to इसका ID जो है वो ID प्लस knuckle radius जो आया है वो knuckle radius plus S F, S F यानी कि स्ट्रेट फेस।
स्ट्रेट फेस हम लोग ऐड करेंगे, फिर आएगा one thickness plus one thickness मतलब ट्वेल्व एम एम, अगर टू थिकनेस बोलते हैं तो ट्वेंटी फोर एम एम, ऐसा वन थिकनेस। तो हम लोग वैल्यूज़ डाल देते हैं। ID यानी कि inner radius is equal to one nine six one M M plus knuckle radius है three forty three M M plus S F. S F यानी कि क्या, स्ट्रेट फेस। तो fabrication Industry में ये elliptical head में जनरली एस एफ फिफ्टी कंसिडर किया जाता है, तो हम लोगों ने फिफ्टी कंसिडर कर लिया है प्लस वन थिकनेस यानी कि ट्वेल्व एम एम। तो इसका टोटल वैल्यू आया two three six six M M. तो ये इस साइज़ का ब्लैंक डाया कट करने के बाद में हमें ये प्रेस ऑपरेटर को देना होगा कि भाई तो ये साइज़ का भी development साइज़ दिया है, अभी इसको dish end, dish head बना के दे दे। अभी ये तो हो गया dish end. अगर आप, आप लोग अगर कभी किचन में गए या फिर आपको मालूम है कि किचन में हम लोग के पास तवा होता है, तो एक नॉर्मल कोई भी एक नॉर्मल डिश होता है उसका ब्लैंक कैसे निकालते हैं, development साइज़ कैसे निकालते हैं, वो एक सिंपल फार्मूला है। तो ये देखिए उसका एक हाइट है, उसका एक से ऊपर से यहाँ से जो एंड पॉइंट है वहाँ से लेके एक सेंटर पॉइंट से ये जो है ये हाइट दिया है, height divided by three plus उसका जो ID आएगा वो ID, ID ले लीजिए और ये वैल्यूज़ डाल के आपको मिल जाएगा इसका development साइज़। तो ये मैंने ऐसे ही आपको बताया, जस्ट एक जनरल इन्फॉर्मेशन थी। तो मेरा मेन पर्पस तो था यही। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको ये फार्मूलेज एंड ये सब development साइज़ कैसे निकालना है आपको ये अच्छी तरीके से समझ में आया है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए एंड शेयर ज़रूर कीजिए and basic concepts in industry को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस चैनल को आप अगर सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत सारे मैं वीडियोस डालते रहता हूँ, आपको इनकी नोटिफिकेशन भी आएगी एंड आपका नॉलेज भी बढ़ेगा, इसलिए आप सब्सक्राइब भी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए thank you.